दोस्तों क्या आपने कभी किसी चील को सांप का शिकार करते देखा है चील को किंग अव स्काई भी कहा जाता है ये पक्षी गदी के मामले में काफी तेज होते हैं और इनके हमले से शिकार का बशना काफी मुश्किल होता है तो आज की इस वीडियो में हम आपको चील के सबसे खतरनाक और भयानक खमले दिखाने वाले हैं तो आप इस वीडियो को लास तक जरूर देखें लेकिन इससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें मगरमच अपने अंडों को लेकर काफी प्रोटेक्टिव होते हैं इसलिए मादा अंडों को जनब देने के बाद उन्हें किसी भी तरह के खत्रे से बचाने के लिए जमीन में दबा देती है जब तीन महीने बाद इन अंडों से बचे निकलते हैं तब मादा एक एक करकी उन्ह कि बच्चों को अपने पंजों में दबा कर उड़ा ले जाती है ताइगर इस वीडियो में मादा चीता शिकार करने निकली थी जिस वज़ा से उसने अपने बच्चों को केला छोड़ दिया था यहां नन्ना चीता पेड़ पर मज़े कर रहा था लेकिन इस समय एक चील की आकत के आगे वो एकदम हार गया और चील ने इस बच्चे को जान से मार दिया और मादा चीता की आँखों में उसके बच्चे को खोने का दर साफ देखा जा सकता है मंकी चील और बंदर दोनों ही एक इलाके में रहते हैं इसलिए इन जानवरों के बीच लड़ाई अकसर द अंदर का का फीला पास बढ़ रहे इस खत्रे को महसूस करते ही अपनी जान बचाने के लिए भागने लगा लेकिन इसके बावजूद चील का शिकार कामयाब हुआ और वो अपने शिकार को पंजों में दबोश कर ओड़ गई बिली पालतू जानवर होती है और इनसान इने पालना काफी पसंद भी करते हैं लेकिन इसके बावजूद बहुत बार ये जानवर भी चीलता निशाना बन जाते हैं इस वीडियो में एक चील ने बिली का शिकार कर लिया और उसके लाख चतिन करने के बावजूद चील ने से खाने लगी गोट पहाड़ी बक्रियां पश्च मूत्री अमेरिका के पहाड़ी लाकों तथा बफीली पहाड़ीयों पर पाई जाती है यहां इस वीडियो में जनवर का काफीला पहाड़ों पर घूम रहा था लेकिन ठीक इसी जगा एक भूकी चील भी मंडरा रही थी जि मेमन अपने ग्रुप से अलग हो गया और चील को हमला करने का मोका मिल गया चील ने उस मेमने को अपने पंचों में दबा लिया और यह चौनवर चील से बशकर भागने की कोशिश करने लगा लेकिन उसका हर प्रयास नाकाम साबीत हुआ और आखिर में चील को दावत मिल गया तो दोस्तों कैसी लगी आपको हमारी आज की वीडियो आप उमें कमेंट करके जरूर बताएं तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तके लिए बबाए